लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल बटन के आइकॉन को ज़रूर दबा दें।
हेलो दोस्तों, आज मैं आप लोगों के लिए लेके आया हूँ kathal mushroom dum biryani ki recipe. बहुत ही आसान है इसे बनाना, घर पे बनाएंगे हम बिल्कुल रेस्टोरेंट जैसी। आप देख रहे हैं कितनी स्वादिष्ट दिख रही है ये और खाने में भी उतनी ही स्वादिष्ट है। तो चलिए शुरू करते हैं हम इसे बनाना। सबसे पहले हम प्याज को फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पे हम बरिस्ता बना रहे हैं, इसे बरिस्ता बोलते हैं। लंबे लंबे प्याज काट लिए हैं दो मीडियम साइज़ के, और इसे गरम तेल में हम फ्राई कर रहे हैं। इसका डार्क कलर होने तक हम इसे फ्राई करेंगे। तो इसे बिल्कुल गरम गरम तेल में हम फ्राई करते हैं और बहुत ही आसान है इसे बनाना। जैसे ही प्याज का कलर चेंज हो जाएगा, थोड़ा सा डार्क होगा, हम इसे इसी स्टेज पे निकाल लेंगे। अगर आप इससे ज़्यादा देर करेंगे तो ये बहुत ज़्यादा जल जाएगी और ये फिर अच्छी नहीं लगेगी, कड़वापन आ जाएगा। तो इसे इसी स्टेज पे निकाल लें। और अब हम इसमें बाकी के वेजिटेबल फ्राई करेंगे। तो यहाँ पे गोभी ली है, आलू ली है, कटहल और गाजर है। मशरूम को हम ब्लांच करके साइड में रख लेंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पे आलू ऐड कर रहा हूँ मैं, आलू को फ्राई करेंगे। अब यहाँ पे डालेंगे इसमें कटहल। कटहल को फ्राई करना बहुत ज़रूरी है। कटहल को फ्राई करने से ये होगा कि ये हम इसे पूरा नहीं पकाएंगे, फिफ्टी परसेंट हम इसे डन कर लेंगे। फिफ्टी परसेंट हम इसे पका के और निकाल लेंगे। फिफ्टी परसेंट ये दम में पकेगी rice के साथ। तो यहाँ पे कटहल और आलू फ्राई हो चुके हैं फिफ्टी परसेंट, तो हम इसे निकाल लेंगे साइड में और दोनों वेजिटेबल बाकी के जो बचे हैं उनको भी फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पे कटहल और आलू दोनों अच्छे से फ्राई हो गए थे। ध्यान रखें पूरा डन नहीं करना है, हाफ डन करना है हमें इसे। और यहाँ पे बड़े-बड़े गोभी के पीसेस ले लिए थे, इसे भी हम फ्राई करके निकाल लेते हैं। तो इसे भी हाफ डन करके निकाल लिया है मैंने। और ये गाजर भी मैंने हल्की सी फ्राई कर ली है। फ्राई करने से ये होगा कि इसमें ग्रेवी बहुत अच्छे से चिपकेगी और बहुत ही टेस्टी लगेगी। तो यहाँ पे हम इसे साइड में रख लेते हैं। अब हम तैयार करते हैं rice. तो rice के लिए यहाँ पे मैंने दो लीटर पानी लिया है और इसमें डाल दिया है मैंने दालचीनी, इलायची, स्टार और लौंग, काली मिर्च और तीन चम्मच नमक। नमक आप यहाँ पे ज़्यादा डालिएगा क्योंकि हम ये पानी अलग करेंगे, rice को सिर्फ हम इसमें पकाएंगे। ये मैंने पुलाव वाले rice लिए हैं, बड़े rice हैं जो बासमती rice, और इसे आधे घंटे के लिए पानी में भिगो के रख दिया था। और अब हम इसे ऐड कर रहे हैं ये गर्म पानी में। तो पानी अच्छे से गर्म हो गया था। जैसे ही पानी अच्छे से गर्म हो तभी rice को ऐड करें, ठंडे पानी में rice ना डालें। तो यहाँ पे अच्छे से पानी गर्म हो गया था।
और जो हमने खड़े मसाले डाले थे उसका भी फ्लेवर पानी में अच्छे से आ चुका है। और अब यहाँ पे जब से rice पकेंगे तब से हम एक मैरिनेट तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पे 200 ग्राम मैंने दही लिया है, अच्छे से फेंट लिया है और जो वेजिटेबल हमने फ्राई किए थे उसको हम इसमें ऐड कर देंगे। तो एक साइड हमारे rice तैयार हो रहे हैं और एक साइड हम यहाँ पे वेजिटेबल को मैरिनेट कर लेते हैं। तो यहाँ पे सारे वेजिटेबल ऐड कर दिए हैं। ये दो तीन मैंने हरी मिर्च डाल दी, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। ये पुदीना डाल दिया है मैंने इसमें थोड़ा। और ये आए हमारे ब्लांच किए हुए मशरूम। कुछ नहीं, मशरूम को थोड़े से पानी में मैंने उबाल लिया था और पीसेस करके इसमें ऐड कर दिया है। अब यहाँ पे मैं मार्केट वाला बिरयानी मसाला यूज़ कर रहा हूँ। तो यहाँ पे तीन चम्मच में मार्केट वाला बिरयानी मसाला ऐड कर दिया है। और ये आया हमारा वही बरिस्ता, जिसे हमने फ्राई किया था प्याज को। और ये थोड़ी सी हल्दी ऐड कर दी है मैंने इसमें, थोड़ी सी तीखी वाली लाल मिर्च और ये थोड़ा सा धनिया पाउडर। और अब हम इसे अच्छे से मिला लेंगे। नमक हम यहाँ पे ऐड नहीं करेंगे, इसे पहले अच्छे से हम मिलाएँगे और इसे 10 मिनट के लिए रख देंगे। अब यहाँ पे हमारे rice रेडी हो चुके हैं। एक बार हम इसे निकाल के और दबा के देखेंगे तोड़ के। यहाँ पे हमें rice को 70 परसेंट डन करना है। ध्यान रखें पूरा डन नहीं करना है, हल्का सा इसमें कच्चापन रहना ज़रूरी है, क्योंकि जब हम दम लगाएँगे तब ये पूरे पकेंगे। तो चलिए अब आगे की प्रोसेस शुरू करते हैं दम लगाने की। तो यहाँ पे घी का यूज़ कर रहा हूँ मैं, तीन चम्मच घी ज़रूर डालें, बिना घी के बिरयानी अच्छी नहीं लगती है। और ये थोड़ा सा ऑयल मैंने ऐड किया है घी के सपोर्ट के लिए। अब इसमें कुछ खड़े मसाले वापस से ऐड करेंगे हम। तो तेज़ पत्ता है, जीरा है, इलायची है, दालचीनी है, काली मिर्च है और लौंग है। तो यहाँ पे हम इसे अच्छे से तड़का लेंगे। जैसे ही ये तड़क जाएँगे अच्छे से तो हम इसमें ऐड कर देंगे जिंजर गार्लिक का पेस्ट। तो यहाँ पे डेढ़ से दो चम्मच मैंने जिंजर गार्लिक का पेस्ट ऐड कर दिया है। इसे अच्छे से पका लें एक से डेढ़ मिनट तक। तो यहाँ पे जिंजर गार्लिक के कच्चापन निकाल देना है हमें। अब हम इसे अच्छे से फ्राई कर लेंगे, फिर हम इसमें बाकी की चीज़ें ऐड करेंगे। तो जो हमने वेजिटेबल जो फ्राई वाले मैरिनेट किए थे दही में, वो हम यहाँ पे अब ऐड करेंगे। तो यहाँ पे गैस की फ्लेम को लो कर दें, वरना दही फट जाएगा। तो यहाँ पे हम वेजिटेबल को ऐड कर देते हैं और अब इसे हल्के हाथों से हम चलाएंगे। ध्यान रखें गैस की फ्लेम को लो रखें, वरना दही फट सकता है। और ये हम यहाँ पे भी ऐड करेंगे बरिस्ता। तो जो हमने प्याज फ्राई करी थी वो यहाँ पे ऐड करेंगे, इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। अब यहाँ पे हल्के हाथों से हम इसे दो से तीन मिनट चलाएंगे और पकाएंगे। तो यहाँ पे ध्यान रखें कि गैस की फ्लेम को अब थोड़ा सा तेज़ कर सकते हैं आप, और यहाँ पे कंटिन्यूसली हमें चलाना है। और ये थोड़ी सी कश्मीरी लाल मिर्च मैंने ऐड करी है कलर के लिए।
देख सकते हैं आप, दही ने ऑयल छोड़ना शुरू कर दिया है। तो यहाँ पे हल्के हल्के हाथों से हम इसे चलाएंगे। अगर आपको ऐसा लगे कि मसाला नीचे लग रहा है तो आप यहाँ पे थोड़ा सा पानी ऐड कर सकते हैं। तो मैं भी यहाँ पे थोड़ा सा पानी ऐड कर रहा हूँ और अब हम इसे हल्के हाथों से वापस से चला लेंगे। और अब हम इसमें ऐड करेंगे नमक। तो यहाँ पे मैं एक चम्मच से डेढ़ चम्मच नमक ऐड कर रहा हूँ। आप अपने स्वाद अनुसार नमक ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पे अब हम इसे वापस से मिला लेंगे अच्छे से और इसे एक मिनट और पकाएंगे। तो देख सकते हैं आप कि ऑयल छोड़ दिया है ग्रेवी ने। और यहाँ पे ये rice हमने जो निकाल लिए थे, ड्रेन कर लिए थे, वो हम यहाँ पे ऐड करेंगे। ध्यान रखें, जैसे ही rice जब हमने पक के वो निकाले थे उसे आप एक छन्नी में छान लेंगे और साइड में रख देंगे। और अब हम rice को चारों ओर अच्छे से फैलाएंगे। तो यहाँ पे हम पहली लेयर लगा रहे हैं। ये हम घर पे काफ़ी कम क्वांटिटी में बना रहे हैं, इसलिए यहाँ पे एक ही लेयर काफ़ी होगी। अगर आप डबल लेयर का बनाना चाहते हैं तो आप वैसे भी बना सकते हैं। थोड़ी सी ग्रेवी जो हमने बनाई है नीचे वो निकाल के इसके ऊपर उसकी लेयर भी लगा सकते हैं। अब यहाँ पे हम ऐड करेंगे थोड़ा सा बरिस्ता। तो यहाँ पे थोड़ा सा बरिस्ता ऐड कर दिया है मैंने। अब यहाँ पे डालेंगे थोड़ी सी हरी धनिया। तो यहाँ पे हरा धनिया मैंने ऐड किया है और ये थोड़ा सा पुदीना, तो यहाँ पे पुदीना डाल दिया है। अब यहाँ पे ऐड करेंगे हम वापस से rice की दूसरी लेयर। तो ये दूसरी लेयर हमने लगा दी है rice की और अब इसे अच्छे से हम फैला लेंगे। तो इसे पूरे अच्छे से फैला दें और वापस से हम इसमें धनिया, पुदीना, बरिस्ता ऐड कर देंगे। तो ये पुदीना डाल दिया है मैंने। पुदीने की क्वांटिटी आप अच्छी डालिए, उससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। और ये बरिस्ता डाल दिया है और ये डाल दिया है मैंने केसर वाला दूध। थोड़े से दूध में मैंने केसर डाल के उसको भिगो के रख दिया था, जिससे उसका कलर आ गया है और ये बहुत ही अच्छा कलर देगा हमारी बिरयानी को। तो यहाँ पे थोड़ा सा मैं इसमें ऐड कर दे रहा हूँ और ये ज़रूर डालें थोड़ा सा केवड़ा वाटर। केवड़ा वाटर बहुत ही अच्छी खुशबू देता है और बहुत अच्छी सुगंध आती है हमारी बिरयानी से और खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। अब यहाँ पे हम लगाएंगे इसमें दम। तो यहाँ पे मैं एक प्लेट यूज़ कर रहा हूँ गंज में और इसे हम आटे की डो से अच्छे से दम लगाएंगे। तो यहाँ पे हम आटे का पैक कर देते हैं, आटे से चारों ओर से आटे से सील कर देंगे हम। तो आप देख सकते हैं मैंने चारों ओर से आटे से इसे बंद कर दिया है। और अब हम यहाँ पे लगाएंगे दम। तो नीचे आप तवा रखिए, तवे के ऊपर इस गंज को रखिए और गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो कर दीजिए और 10 से 15 मिनट के लिए इसे पकने दीजिए। अब 10 से 15 मिनट हो चुके हैं।
तो यहाँ देख सकते हैं आप कि मैं इसे ओपन कर रहा हूँ और यकीन मानिए जैसे ही आप इसे ओपन करेंगे पूरे किचन में इतनी शानदार खुशबू आएगी कि आपका मन करेगा बस अभी इसे खाना शुरू कर दें। अब यहाँ पे मेन चीज़ शुरू होती है कि बिरयानी को काटना कैसे है। आपको इसे ऊपर से ऐसे नहीं निकालना है, पहले साइड से बिल्कुल आपको नीचे से काटना शुरू करना है इसे और ऊपर की ओर लाना है। तो यहाँ पे नीचे से साइड से काटें आप और ऐसे ऊपर इसे चढ़ाते जाएं। बिरयानी काटने का सही तरीका यही होता है। तो देख सकते हैं आप कि कितनी शानदार दिख रही है हमारी बिरयानी। ये कटहल के पीसेस हैं, मशरूम के पीसेस हैं। अब आप इसे रायते या चटनी के साथ सर्व करिए, खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगेगी। कैसी लगी आपको रेसिपी ज़रूर बताइएगा, कमेंट्स करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, बेल बटन की घंटी को ज़रूर दबा दीजिएगा। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।